आज की वीडियो में आप लोगों के साथ में शेयर करने वालों एक बहुत ही कमाली की hidden setting के बार में स्क्रिन्शोट ठो हम सबी लोग लेतें लेकिन कमाल का स्क्रिन्शोट है वो आप लोग कैसे आपर ले सकते हो मतलब कि Lecture आप लोगों को इतनी image का यहां पर screenshot लेना हो सो आप लोग कैसे आप ले सकते हैं सो simply यहां पर three finger है उसको यहां पर tape करके रखना है और आप लोग यहां पर अपनी मर्जी से कोई भी आपर screenshot है उसको capture कर सकते हो round में और यहां पर square में भी कर सकते हो rectangle के अंदर भी कर सकते हो और अपने इसाब से आप लोगों को area है वो यहां पर choose करना है सो वो भी आप लोग यहां पर कर सकते हो जैसा कि आप लोग screen पे यहां पर देख सकते हो सो इसको मैंने आपर कर देना है save और अब guys आप लोग की देख सकते हो वो हमको यहाँ पर Redmi का जो device है, जो flexed device है और जो यहाँ पर latest device है, उनके अंदर तो यहाँ पर देखने को मिलता है, लेकिन जो maintenance device है और जो यहाँ पर पूरा ने device हो चुके, उनके अंदर हमको यह वाला जो feature है, वो यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है, तो उसको यहाँ को आप लोग भी यहाँ पर इनेबल कर सकते हो गाई जगर आप लोगों को वीडियो यह अच्छी लग रही है तो वीडियो को अभी लाइक कर देना बाद में आप लोग यहाँ पर बूल जाओगे और चैनल को अभी सब्सक्राइब पर लेना आगे भी आपको इसी तरकी की hidden setting वो मैं आप लोगों के साथ में आपर शेयर करता रहूँगा तो गाईज आपको सबसे विले एक application है वो यहाँ पर download कर लेना है जिसका name है set edit आपको play store पर देखने को मिल जाएगी तो यहाँ पर यह install हो चुकिए है install होने के बाद में आप लोगों को कुछ यहाँ पर नहीं करना है आपको simply नीचे description में एक link मिल जागी official session telegram channel so इसको अभी तक भी join नीगा है so join कर लेना यहाँ पर आपको एक application के देखने को मिल जागी सिरफ only 47 byte की यहाँ पर देखने को मिलती है so इसको आप लोगों को simply आप डाउनलोड कर लेना है डाउनलोड करने के बाद में file manager है इसको यहाँ पर open करना है और application वाला section उसको यहाँ पर open करना है इसको आप लोगों जैसे यहाँ पर open करोगे यहाँ पर आपको दो line है वो यहाँ पर देखने को मिलेगी यहाँ पर गाईज आप लोगों को first वाली जो line है उसमें आपर tape करके रखने है और इसको यहाँ पर copy कर लेने है copy करने के बाद में आप लोगों ने जो भी आपर application डाउनलोड की थी उसको यहाँ पर open कर लेने है आप लोग जैसे इसको open करोगे कुछ आपको warning देखने को मिलेगी so simply आप लोगों को ignore कर देना है और यहाँ पर आपको add new setting का option देखने को मिलेगा इसको यहाँ पर paste कर देना है और save changes यहाँ पर कर देना है बस इतना ही करने है अब आप लोगों को वापस से बे करने है और जो वाली application मैंने आपको बताई दी उसमें से second जो line है उसको copy कर लेना है so इसको यहाँ पर मैंने कर लिया है copy copy करने के बाद में simply वही वाली setting है वो आप लोगों को यहाँ पर apply करनी है so कर दिया है मैंने save changes तो बस इतना ही करने है अब आप लोग किसी भी application को open कर सकते हो जैसे कि मान लो मैंने आप इस special feature वाले को उपर कर रखा है so boom guys आप लोग देख से तो इसके अंदर में यह वाला बहुत ही कमाल का feature है उसको यहाँ पर enable कर सकते हो आप लोग अपने साबसे जो यहाँ पर screen short है वो यहाँ पर ले सकते हो so कैसी लगी आप लोगों को यह hidden setting मुझे नीचे commentaries में जरूर से आपर बता देना और guys अगर आप लोगों को यह video अच्छी लगी so video को अभी like कर देना चेनल को भी subscribe कर लेना अगर आप लोगों को यह video अच्छी लगी रही है मैं मिलता आपको नेक शीडियो में तब तक लिए जय हिंद वन्डे मातरम